जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA। आज बात करेंगे जिन जातक जातिकाओं का जन्म किसी भी माह की 10 तारीख को हुआ है, किसी भी माह की 10 तारीख को आपका जन्म हुआ है और या फिर कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि, मैं पक्ष लेकर के चल रहा हूं, कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि को यदि आपका जन्म हुआ है या किसी भी माह के 10 तारीख को आपका जन्म हुआ है तो आपका स्वभाव इत्यादि कैसा रहेगा, आपका बर्ताव कैसा रहेगा, आपका विचार कैसा रहेगा, इन सभी चीजों पर हम बात करेंगे। अन्य कोई भी प्रश्न आपके मन में हो, हम दोपहर को 12 बजे प्रतिदिन लाइव आते हैं, रात को 9 बजे प्रतिदिन लाइव आते हैं, तो इन दोनों समय पर आप मेरे साथ कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं। लाइव कॉल के माध्यम से जो भी आपके मन में प्रश्न है उस प्रश्न को आप इस कार्यक्रम में पूछ सकते हैं। जिनका जन्म 10 तारीख को हुआ है उनका शरीर कैसा होता है, उनका सोच विचार कैसा होता है, बात करने का तरीका कैसा होता है, प्रॉब्लम कब कब आती है, इन सभी विषयों पर आज चर्चा करते हैं। सतोगुणी प्रकृति के लोग पाए जाते हैं। जिनका जन्म 10 तारीख को हुआ, यदि आपका जन्म 10 तारीख को हुआ है तो आपका जो गुण है वो सात्विक प्रकृति होती है। सतोगुणी जो है वो आप पाए जाते हैं। नेत्र शहद जैसे हल्के से पीले होते हैं, नेत्र शहद जैसे नेत्र पाए जाते हैं। चौकोर चेहरा होता है, चेहरा होता है चौकोर होता है और बाल सर पे, सर पे थोड़े होते हैं। प्रॉब्लम देखी गई है, या तो बाल जल्दी झड़ जाते हैं आपके या बाल जल्दी सफेद हो जाते हैं, ये दोनों परिस्थितियां होती हैं। कई बार बाल जल्दी झड़ जाते हैं और कई बार जो बाल है वो जल्दी सफेद हो जाते हैं, तो उसको लेकर के आप कहीं ना कहीं परेशान रहते हैं। ये दोनों परिस्थिति आपके अंतर्गत देखी जाती है। अच्छा, अब कार्य करने का जो तरीका होता है, कद जनरली लंबा ही पाया जाता है। अगर देखा जाए लंबा कद आपका होता है, चेहरा बड़ा प्रभावशाली होता है और किसी के अंडर में काम नहीं करना, किसी की चीजों को बहुत ज्यादा बर्दाश्त नहीं करना, अपने हिसाब से डिसीजन लेना, स्वतः डिसीजन लेना और उस डिसीजन को सही तरीके से प्रूव करना, रात दिन लग करके काम करना और किसी की भी चापलूसी को पसंद ना करना, इस प्रकार का आपका नेचर होता है। जो कार्य आपको दे दिया जाता है उस कार्य को तन मन धन लगा करके पूरी तन्मयता के साथ आप करते हैं। ना तो आपको किसी चीज में बेईमानी करना पसंद होता है और ना आपको किसी प्रकार से बेईमानी सहना पसंद होता है। आप किसी के प्रति गलत सोचते नहीं हैं, किसी के प्रति गलत करते नहीं हैं, लेकिन यदि आपके प्रति कोई गलत सोचे और गलत करे तो विचार इस प्रकार का होता है कि इसको पूरी तरह ध्वस्त कर दिया जाए, बर्बाद कर दिया जाए पूरी तरह से, इस प्रकार का सोच होता है। बट इमोशनल भी होते हैं। अगर कोई आकर के क्षमा प्रार्थना कर ले और कोई आकर के माफी मांग ले तो ऐसी परिस्थिति में आप जल्दी माफी देने से भी पीछे नहीं हटते हैं आपकी नजर में, क्योंकि आप हमेशा सही होते हैं और मुझे लगता है कि सही तरीके से व्यवहार भी लोगों के साथ करते हैं, बट लोग बड़ा चिढ़ते हैं आपसे।
और इस कारण से आपस जो आसपास रहने वाले लोग हैं या रिश्तेदार इत्यादि हैं, उनसे जनरली बहस बहुत ज़्यादा हो जाया करती है। एक आपके अंदर अच्छी क्वालिटी पाई जाती है। आप जिससे पहली बार मिलते हैं ना, वो आपको निश्चित रूप से आपसे प्रभावित होता है या होती है। पहली बार जिनसे आपकी मुलाकात होती है, प्रभावित होते हैं या होती है। आपकी वास्तविक परिस्थिति से लोग बड़े अनभिज्ञ होते हैं। आपके, आप दिखते कुछ और हैं, होते कुछ और हैं। यानी लोगों को लगता है इसके पास बहुत पैसा है, इसका तो लाइफ बड़ी मस्त है, इसकी तो जिंदगी बड़ी अच्छी चल रही है। लेकिन आपकी लाइफ उस प्रकार से होती है कि किसी प्रकार आर्थिक परिस्थितियां बड़ी अच्छी नहीं देखी गई है, क्योंकि चापलूस इत्यादि होते ही नहीं है, धोखेबाज इत्यादि होते ही नहीं है, तो किसी प्रकार से परिवार चला रहे होते हैं, अपना भरण पोषण कर रहे होते हैं। लोगों के नज़र में आपके पास बहुत पैसा होता है, इसलिए आपको अहंकारी इत्यादि की दृष्टि से भी लोग जरूर देखते हैं। ऐसे प्रोफेशन जो आपके लिए फायदेमंद हो, राजनीति के क्षेत्र में बड़ा इंटरेस्ट भी होता है और फायदेमंद भी होता है आपको लिए, आपके लिए। पॉलिटिकल क्षेत्र बड़ा इंटरेस्टिंग होता है आपके लिए, बड़ा फायदेमंद होता है। अधिकारी इत्यादि बनना, यानी ऐसा प्रोफेशन जिसमें आपको एडमिन सर्विसेज के अंतर्गत काम करना पड़े, अधिकारी बनना, आईएएस ऑफिसर बनना, आईपीएस ऑफिसर बनना, ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आप चाहते हैं भी बनना और आपके लिए लाभप्रद भी होता है। सो अब आ, किसी प्रकार का जो प्रतिष्ठित कार्य है वो आपको हमेशा पसंद आता है। उच्च लेवल का कार्य, छोटे लेवल का कार्य करना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। कोई कहते सफाई कर दो, सफाई कर्मचारी बन जाओ, ये बन जाओ, बन जाओ, कहते बिल्कुल नहीं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो फिर ऐसे कंडीशन में आप व्यापार ही सेलेक्ट करते हैं। व्यापार भी किस प्रकार का करते हैं? सोने का कार्य, ज्वेलरी का कार्य करते हैं, उसमें आपको लाभ होता है। फाइनेंसर बनना पसंद होता है। फाइनेंसर जो है वो एक, सॉरी, 10 तारीख वाले लोग माने जाते हैं। आ, सर्कस में काम करना या सर्कस इत्यादि का आयोजन करना, तो ये कंडीशन आपके लिए निश्चित रूप से देखा जाता है। संस्था के जो प्रमुख होते हैं वो 10 तारीख को लोग माने जाते हैं, जो 10 तारीख को जिनका जन्म हुआ है। लकड़ी का कार्य जो है वो आपके लिए फायदेमंद होता है। मेडिसिन का कार्य आपके लिए फायदेमंद होता है। घास इत्यादि की खरीदी या बिक्री आपके लिए लाभप्रद होता है। अनाज का कार्य करना, जो लोग मंडियों में काम करते हैं, जो अढ़ाईती वगैरह जो माने जाते हैं, वो कार्य आपके लिए लाभप्रद होता है। और उसके साथ अगर देखा जाए तो ये परिस्थितियां हैं जिन बिजनेस को आप कर सकते हैं। किसी भी चीज का आयोजन करना प्रमुखता से, प्रोड्यूसर इत्यादि बनना या किसी संस्था का सीईओ इत्यादि रहना, यह आपको पसंद होता है और इसी प्रकार के आपके विचार होते हैं। खैर आप जानते हैं छोटा सा कार्यक्रम है, कितना कुछ बताऊं, शायद बताने के लिए बहुत कुछ होता है। जैसा कि आपका अगर और नेचर देखा जाए तो पारिवारिक रिश्ते आपके बहुत अच्छे नहीं देखे गए हैं। प्रेम संबंध के मामले में भी आप लोग बड़ा कमजोर होते हैं, क्योंकि आपका नेचर नहीं है किसी के सामने जाकर के झुकना या प्यार का इजहार करना। और ऐसे कंडीशन में आप किसी को अंदर ही अंदर प्रेम करते हैं करते हैं या करती हैं करती हैं, और वो रिश्ता जनरली खत्म हो जाता है। खास करके जिन महिलाओं का जन्म 10 तारीख को हुआ था उनका बहुत, उनको बहुत संघर्ष करना पड़ता है। उनकी बातों में एक वजन होता है, एक दम होता है और तार्किक तरीके से बातें करती हैं।
और घर के अंदर जब नई नई शादी होकर के आती है, बहुत प्रॉब्लम फेस करती हैं। उनके जवाब ऐसे होते हैं, बातें ऐसे होती हैं जिसको सास ससुर या पति के लिए एक्सेप्ट करना या उस पर चलना बड़ा मुश्किल हो पाता है। तो ऐसे कंडीशन में परेशान रहती हैं। खैर, कोई भी जानकारी चाहिए, नंबर आप सबके सामने है, कॉल कर सकते हैं। इस कार्यक्रम को यहाँ पर मुझे विराम देना पड़ेगा क्योंकि बहुत लंबा समय आपका नहीं ले सकता हूँ। फिर मिलेंगे आपके साथ एक नए कार्यक्रम के साथ। शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए। जय श्री राम। बहुत धन्यवाद।